नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल NL Vlog 55 में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों आज हम सिलाई मसीन में आने वाली कुछ प्रोब्लम्स जो अक्सर हमें परिसान करती हैं उसके लिए हम आपको एक आसान सा ट्रिक बताएंगे जिससे आप उस प्रोब्लम की आसानी से ठीक कर सकते हैं तो आईए वीडियों शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहली जो प्रोब्लम होती है हमारी सिलाई मसीन हमारे कपड़े को नहीं खीचती है जितना मर्जी हमें सिलेटर दबा ले हमारी सिलाई मसीन कपड़े को नहीं खीचती है तो उसके लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा मसीन को पहले पल्टी करना होगा मसीन को पल्टी करने के बाद दोस्तों फिर हमें ये देखिए ये वाले नट को हमें हलका ढीला कर देना होगा ये देखे जिस तरह ये देखे जिस तरह हम पेजकर से इसको हलका ढीला करने इस तरह ढीला करने के बाद में आप भी उसके बाद में ये देखे नीचे ये वाले इसको हलका समय ऊपर करना होगा तो दोस्तों दुबारा से एक बार फिर से आपको हम दिखा देते हैं कि कौन सा नट हमें ढीला करना है देखो ये वाले नट को हमें ढीला करना है इसे हलका ढीला करने के बाद में फिर हमें ये देखिए ये वाला है इसे हलका सा ऊपर कर देना है इसको ऊपर करने से दोस्तों पता क्या हो गा, हमारा, जो मसीन, का दाद, दंद्राल, जिससे हम बोलते हैं, वो उपर हो जाएगा, क्योंकिHHH, हमारा, दंद्राल, नीचे होने के उचैसे, हमारी स्लाई, मसीन, जो है, पल्ले को नई खीचती है, यह दीखे अब हमारी सिलाई मशीन किस तरह पल्ले को आसानी से खीच रही है तो आपकी सिलाई मशीन भी कपड़ा नहीं खीच रहा तो आप भी इस तरह समस्या दूर कर सकते हैं 보다 जो हैं नो दूसरी जो प्रब्ल Keys आते हैं दोस्तों हमारे शृमल मसीन में कुछ इस परकार का होता है जैसे हमारी सुलाई मसीन ऐसे बुच्छे देती हुग बार-बार जो है न बोवन केस में जो ह sev हमारी बोविन का धागा बार बार फिज जाता है तो जिस प्रकार आपको भी प्र्ब्लम हाती रहती तो इसे दूर करने के लिए दोस्तों आपको ये सिंपल साट्रिक बताते हैं जिससे आपके ये प्र्ब wrench हमेशा के लिए दूर तो दोस्तों वीडियो को दिहान से एंड तक पूरा देखते रहना जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके तो उसके लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा कपड़े का एक छोटा सा टुकड़ा काटना है उसके बाद उसे गोल काट देना पूरा अपने बोबिन केस के बराबर पूरा दोस्तों जा इसको फिर बोबिन केस में फिट कर देना उसके बाद बोबिन लगाके फिर चुक करके देखते एपैसे हमारे सिलाओे ज़ह चल रही है को ईड़ा भी नहीं चल रही है कोई दागा भी नहीं फस रहा है और टाका बढ़ियां दे रही है तो इस तरह आप भी इस प्रेशानी को आसानी से ठीक कर सकते हैं दोस्तो वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर देना चैनल पर नहीं तो सस्प्राइब करके बेल आइकन को आल पर क्लिक कर देना तो बढ़ते हैं दोस्तो नेक्स्ट प्रोबलम के तरफ नेक्स्ट प्रोबलम जो आती है दोस्तो वह पता है कि आज कभी काल हम लेदर का कोई कपड़ा लेते हैं उस पर अगर सिलाई करते हैं तो हमारी फूट जो होती है जिसे हम बूड बोलते हैं वो हमारे जो है ना कपड़ी को नहीं खीचती है मतलब लेदर को नहीं खीचती है इसके लिए हमें प्लास्टिक बूड की जरूरत होती है तो दोस्तों प्लाश्टिक का बूर्ड लगा के फिर आपको चकर करके दिखाते हैं कि हमारे सिलाई मसीन खीच रही है कि नहीं खीच रही है तो दोस्तों वीडियो को बिना इस्केप के वरेंड तक देते रहे न क्योंकि आपको पूरी जानकारी मिलेगी तभी आप अपने मसीन के समस्या हल कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर देना चैनल पर ने तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पर क्रिक कर देना क्योंकि ऐसे ही यूजफिल वीडियो हम आपके लिए लेते आते रहते हैं तो यह देखिए दोस्तों अब हमारी सिलाई मसीन कितनी अच्छी तरीके से जो है लेदर वाले कपड़े को खीज रही है तो दोस्तों इसके बाद भी एक और ट्रीक है अगर मालो हो सकता हमारे पास प्लाश्टिक का फूट ना हो ठीक है कविकाल दोस्तों क्या होता हमारे प्लाश्टिक का फूट वे ऀच आगर बिमारे बीट आथ कि यह यहां बोला और वसके बूंक र Kerry उमर्मारे पास नॉर्मार्मvl आग वोता उस पे जो है अमें लुज्ज है कि ह्या दिखाता हूं आपको यह दिखिए दोस्तो यह टेप है इस टेप को हमें नीचे इसके ऐसे चपका देना है दोस्तो ठीक है ऐसे चपकाने के बाद में फिर दोस्तो इसको चारत दोस्ते हमें काड के बराबर कर देना है वीडियो को ध्यान से दोस्तो देखते रहिएगा जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके उसको टेप को लगाने के बाद दोस्तो फिर उसके बाद में हमें फिर अपने फुट को टाइट कर देना है तो दोस्तो अब हम चला के देखते हमारी सिलाई मसीन लेदर पर चल रही है कि नहीं यह देखू लेदर वाले कपड़े पर कितना बढ़िया तरीके से चल रही है तो दोस्तों आप भी इस तरह अपने स्लाइ मसेन की आने वाली इस समस्या को भी आसानी से ठीक कर सकते हैं आई होप दोस्तों कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना दोस्तों चैनल पर नहीं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि ऐसे यूजफिल वीडियो हो आपके बीच में लेके आते रहते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए आप लोग स्वस्त्रों मस्त्रों और देखते हो अने लोग 55 यूट्यूब चैनल तब तक के लिए बाई बाई